हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? मेरा नाम दीपेंद्र है। स्वागत है मेरे ऑनलाइन पाठशाला जिसका नाम है एग्जाम सुपर संडे। पिछले वाले सेशन में हमने पढ़ा था मिजोरम स्टेट के बारे में। इसके पिछले वाले सेशन में हमने अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड और मणिपुर के बारे में पढ़ा था। अर्थात हम लोग पढ़ रहे हैं purvottar bharat की स्टेट, जिसमें से सेवन सिस्टर स्टेट्स हम लोग पढ़ेंगे। ये हैं आपके seven sister states: Arunachal Pradesh, Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura, Meghalaya, Assam. ठीक है, और ये है purvottar bharat का आठवां राज्य सिक्किम। इसको हम बाद में पढ़ेंगे। आज हम पढ़ते हैं Tripura के बारे में। तो Tripura भारत का उत्तरी पूर्वी सीमा पर स्थित राज्य है, जो भारत का तीसरा सबसे छोटा राज्य है। अर्थात गोवा और सिक्किम के बाद यह भारत का तीसरा सबसे छोटा राज्य है। सबसे छोटा राज्य कौन सा है? गोवा है। फिर आपका है सिक्किम है, फिर आपका है Tripura, जो आज हम पढ़ रहे हैं। ठीक है, ये भारत का तीसरा सबसे छोटा राज्य है। इसकी स्थापना चौदहवीं शताब्दी में इंडो मंगोलॉयड नाम के एक आदिवासी ने की थी, जिसका नाम था मणिक। अर्थात इसकी स्थापना चौदहवीं शताब्दी में मणिक नाम के इंडो मंगोलॉयड आदिवासी ने की थी, जिसने बाद में हिंदू धर्म स्वीकार कर लिया था। और इस आदिवासी के द्वारा स्थापित वंश को ययति वंश नाम दिया गया। क्या नाम दिया गया? ययति वंश। ययति वंश नाम दिया गया। ठीक है, और कहा जाता है कि यत ययति वंश के उनतालीसवें राजा, राजा त्रिपुर के नाम के आधार पर इस राज का नाम Tripura पड़ा है। ठीक है, किसके नाम के आधार पर? राजा त्रिपुर के नाम के आधार पर इस वंश का नाम Tripura पड़ा है। लेकिन कुछ लोगों का मानना है कि Tripura की जो देवी हैं त्रिपुर सुंदरी के नाम से इस राज का नामकरण हुआ है, जो हिंदू धर्म के इक्यावन शक्तिपीठों में से एक है। ठीक है, त्रिपुर सुंदरी नाम की देवी जो इक्यावन शक्तिपीठों में से एक है। ठीक है, इक्यावन शक्तिपीठों में से एक है। त्रिपुर सुंदरी नामक देवी के आधार पर इस राज्य का नामकरण Tripura के आधार पर हुआ है। ठीक है, जो मैं लेक्चर में बताता जाता हूँ वो आप अपनी कॉपी में नोट भी करते रहा करिए। ठीक है, और आज हम Tripura के बारे में ये पढ़ेंगे। पहले हम परिचय पढ़ेंगे, इसके बाद स्थापना और राजधानी पढ़ेंगे, इसके बाद अवस्थिति पढ़ेंगे, ये किस देशों के साथ बाउंड्री शेयर करता है। ठीक है, इसके बाद पढ़ेंगे भाषा पढ़ेंगे, Tripura में कौन सी भाषा यूज की जाती है, कृषि कौन सी, कृषि में किस प्रकार का खाद्यान्न यहाँ पर अधिक मात्रा में पैदा किया जाता है, और संस्कृत और नृत्य पढ़ेंगे। राजमार्ग ये भारत सरकार के साथ या भारत के साथ किस राजमार्ग द्वारा जुड़ा हुआ है। उद्योग पढ़ेंगे, उन्नीस सौ इकहत्तर के बाद स्थित पढ़ेंगे कि उन्नीस सौ इकहत्तर के बाद Tripura की क्या परिवर्तन हुआ है ये पढ़ेंगे। इसके बाद पढ़ेंगे संविधान में क्या इसको दर्जा दिया गया है, राज्य का सर्वोत्तम ऊंचा बिंदु कौन सा है, और जनजाति पढ़ेंगे, ब्रू जनजाति के बारे में पढ़ेंगे, भारत सरकार का समझौता हुआ है ब्रू जनजाति के, इसके बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, इसके साथ कुछ प्रमुख बिंदु पढ़ेंगे, जैसे इसका जो आपका राष्ट्र, राजकीय पुष्प कौन सा है, राजकीय पशु कौन सा है, ये सब पढ़ेंगे, ठीक है। तो मैंने पढ़ा, मैंने बता दिया कि Tripura का जो नामकरण हुआ किसके आधार पर हुआ, ये ययत वंश के राजा, उनतालीसवें राजा त्रिपुर के नाम के आधार पर हुआ। कुछ लोगों का मानना है त्रिपुर सुंदरी के नाम से हुआ है। सिक्किम भारत का तीसरा सबसे छोटा राज्य है, ठीक है। इसकी स्थापना मणिक नाम के इंडो मंगलोइड नाम के आदिवासी ने की थी, ठीक है। उन्नीसवीं शताब्दी में 1923 में इनके ययत वंश के एक राजा हुए थे जिनका नाम था वीर चंद्र बहादुर मणिक, ठीक है। क्या नाम था? वीर, वीर चंद्र बहादुर मणिक, वीर चंद्र बहादुर मणिक। ये इनके, इन्होंने जब शासन किया था तो Tripura में नए युग का सूत्रपात हुआ था। इन्होंने अपने राज्य के प्रशासनिक ढांचा ब्रिटिश इंडिया के तर्ज पर गठित किया था और बहुत ढेर सारे सुधार किया था। इन्हीं के राज्य जब ये अपने, अ, राज सत्ता के आखिरी दिन, आखिरी दिनों में थे, अर्थात भारत उस समय आज़ाद हो गया था, तो इन्होंने इस Tripura राज्य को भारत में शामिल करा दिया। भारत में ये उन्नीस सौ उनचास में शामिल हुआ था, ठीक है, उन्नीस सौ उनचास में शामिल हुआ था और उन्नीस सौ छप्पन में इसको यूटी का दर्जा मिला है और उन्नीस सौ बहत्तर में इसको पूर्ण राज्य का दर्जा मिला है, ठीक है। ये जो राजा हुए थे वीर चंद्र बहादुर, वीर चंद्र बहादुर मणिक, इन्होंने ये उन्नीस सौ तेईस से लेकर उन्नीस सौ उनचास तक इनका राजकाज था। इन्होंने अपने जीवन के अंतिम दिनों में इस Tripura राज्य को भारत के साथ जोड़ दिया था और उन्नीस सौ छप्पन में इसको यूटी का दर्जा प्राप्त हुआ था और उन्नीस सौ बहत्तर में इसको पूर्ण राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ था। और इन्होंने जब ये शासन में बैठे थे तो ये अपने प्रसा-, अपने राज्य के प्रशासनिक ढांचे को ब्रिटिश इंडिया के तर्ज पर गठित किया था और ढेर सारे कई सुधार भी किए थे, ठीक है। Tripura की राजधानी agartala है जो बांग्लादेश से मात्र तीन किलोमीटर दूर स्थित है, ठीक है। कितने किलोमीटर दूर स्थित है? तीन किलोमीटर दूर स्थित है, ठीक है। स्थापना पढ़ चुके, राजधानी और इसकी राजधानी भी हम पढ़ चुके, इसकी अवस्थित पढ़ेंगे। Tripura भारत का एक ऐसा राज्य है जो तीन तरफ से बो-, ए, तीन तरफ से किसी देश के साथ बाउंड्री शेयर करता है। देखिए इसके तीन तरफ कौन-कौन से हैं, देखिए इसका ये देखिए उत्तर की तरफ बांग्लादेश है, पश्चिम की तरफ बांग्लादेश है और दक्षिण की तरफ बांग्लादेश है, ठीक है। और जो आपका पूर्व की तरफ है, पूर्व की तरफ ये मिजोरम के साथ बाउंड्री शेयर करता है और आसाम के साथ बाउंड्री शेयर करता है। कभी-कभी क्वेश्चन ये आ जाता है कि भारत का या पूर्वोत्तर क्षेत्र का ऐसा कौन सा राज्य है जो तीन तरफ से किसी इंटरनेशनल बाउंड्री शेयर करता है, तो ये आपका Tripura है, तीन तरफ से इंटरनेशनल बाउंड्री शेयर करता है। आपका नॉर्थ, वेस्ट, इसके बाद आपका साउथ और ईस्ट में ये मिजोरम और असम के साथ बाउंड्री शेयर करता है, ठीक है। और इसकी जो राजधानी है बांग्लादेश से मात्र तीन किलोमीटर दूर स्थित है। ये हमने इसकी अवस्थित पढ़, पढ़ लिया। भाषा पढ़ेंगे इसके। Tripura की जो मुख्य भाषा है वो बांग्ला है। इसके अलावा यहाँ पर एक त्रिपुरी भाषा भी बोली जाती है जिसको हम क्या बोलते हैं, कोक बरोक भाषा बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कोक बरोक भाषा, कोक बरोक भाषा और बंगला यहाँ की मुख्य भाषा है। बंगला यहाँ की मुख्य भाषा है और बंगला के अलावा कोक बरोक भाषा बोली जाती है। Tripura के जो 80% लोग हैं वो गांव से बिलोंग करते हैं, गांव से मतलब गांव में ही रहते हैं 80% लोग, ठीक है। यहाँ जो कृषि होती है, इसके अलावा यहाँ की देखिए भाषा के बारे में हो, और यहाँ पर लगभग लगभग 84% हिंदू रहते हैं, ठीक है, 84% हिंदू रहते हैं। और यहाँ के जो मुख्य देवी हैं वो आपकी दुर्गा है, और दुर्गा महोत्सव यहाँ बड़े धूमधाम के साथ मनाया जाता है, ठीक है। 80% यहाँ पर हिंदू परसेंट हिंदू रहता है, हिंदू रहता है, ठीक है। अब यहाँ पर कृषि के बारे में हम पढ़ेंगे, भाषा पढ़ लिया, कृषि के बारे में पढ़े थे तो यहाँ पर अधिकतर सिरिल या बरनी की खेती होती है, अर्थात यहाँ पर झूम की खेती अत्यधिक मात्रा में की जाती है, झूम की खेती अत्यधिक मात्रा में की जाती है। राज्य में समतल मैदान का क्षेत्र बिल्कुल कम है, लगभग लगभग 20% है, ठीक है। जो 80% आपका पर्वतीय क्षेत्र है, पहाड़ी क्षेत्र है, और 20% आपका समतल मैदान है। इस समतल मैदान में बंगला मूल के अधिकतर लोग कृषि करते हैं। किस मूल के लोग कृषि करते हैं? बंगला मूल के लोग कृषि करते हैं। और मुख्य पैदावार यहाँ पर चावल है। मुख्य पैदावार क्या है? चावल है। संस्कृत और नृत्य की बात करेंगे तो यहाँ पर Tripura के जनजाति और गैर जनजाति के लोग की लोगों की जो लोक संस्कृति, लोक संस्कृति है वो राज्य की रीढ़ की हड्डी है, ठीक है। यहाँ पर अधिकतर आदिवासी लोगों द्वारा गरिया नृत्य किया जाता है। कौन सा नृत्य किया जाता है? गरिया नृत्य किया जाता है। और गैर आदिवासी द्वारा धमैल नृत्य किया जाता है, धमैल नृत्य किया जाता है, ठीक है। आदिवासी द्वारा क्या कौन सा नृत्य किया जाता है? गरिया नृत्य किया जाता है। और गैर आदिवासी द्वारा धमाल नृत्य किया जाता है, ठीक है। इसके अलावा mansamangalnrtya बहुत पॉपुलर है। कौन सा नृत्य पॉपुलर है? mansamangalnrtya, मानसा mansamangalnrtya बहुत पॉपुलर है, ठीक है। इसके अलावा शादी विवाह के अंतर्गत एक कवि गान किया जाता है जो उनकी लोक संस्कृति की विशेष पहचान है। क्या किया जाता है शादी विवाह में? कौन सा गान किया जाता है? कवि गान गीत, कवि गान गीत किया जाता है, जो लोक संस्कृति का जो एक मेन आपका ए, फोक सॉन्ग है, ठीक है। ये राजमार्ग की बात करेंगे। Tripura जो है भारत के साथ एन एच फोर्टी फोर के साथ जुड़ा हुआ है, ठीक है। एन एच फोर्टी फोर के साथ जुड़ा हुआ है, जिसे Tripura का लाइफलाइन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? N H forty four, N H forty four के साथ जुड़ा है, जिसे Tripura की लाइफलाइन कहा जाता है, Tripura की लाइफलाइन। अब इसका नामकरण, नाम चेंज हो गया है, अब ये N H forty, N H eight के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? एन एच एट के नाम से जाना जाता है। उद्योग यहाँ पर अधिकतर उद्योग यहाँ पर हैंडलूम बुनाई उद्योग यहाँ पर बहुत प्रसिद्ध है, ठीक है। कौन सा उद्योग प्रसिद्ध है? हैंडलूम बुनाई उद्योग।
हैंडलम बुनाई उद्योग बहुत प्रसिद्ध है। ठीक है, 1971 के बाद स्थित पढ़ेंगे। 1971 पे यहाँ पर पहले, 1971 के पहले यहाँ पर जो आपका जो बांग्लादेश है ये पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जाना जाया करता था। ठीक है, किस नाम से? पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जाना जाया करता था। 1971 में इंडो पाक वार के दौरान पूर्वी पाकिस्तान से ये कन्वर्ट होकर बांग्लादेश हो गया, एक आज़ाद मुल्क हो गया। ठीक है, उन्नीस आज़ाद मुल्क हो गया और इसका नाम दिया गया बांग्लादेश। तो 1971 के इंडो पाक वार में पाकिस्तान ने यहाँ के नागरिकों के ऊपर एक ऑपरेशन लॉन्च किया था, ऑपरेशन टोपाक। ठीक है, इस ऑपरेशन के अकॉर्डिंग पाकिस्तान ने जो बांग्लादेश अपने ही नागरिकों, नागरिक जो बांग्लादेश का समर्थन करते थे, अर्थात पाकिस्तान पूर्वी पाकिस्तान से हटकर एक अलग देश की मांग कर रहे थे, उन नागरिकों के ऊपर एक ऑपरेशन लॉन्च किया जिसका नाम था ऑपरेशन टोपाक। उस ऑपरेशन टोपाक के अत्याचारों से बचने के लिए बांग यहाँ पर जो पूर्वी पाकिस्तान अर्थात बांग्लादेश के जो लोग थे ये भारत की स्टेट पर माइग्रेट कर गए। जैसे मेघालय में कुछ पहुँच गए, कुछ आपके आसाम में पहुँच गए, कुछ Tripura में पहुँच गए। तो जब ये पहुँच गए तो वहाँ के Tripura के लोगों ने इनको घुसपैठिए करार दिया और 1971 के बाद Tripura में विभिन्न प्रकार के संगठनों का निर्माण हुआ, जैसे कि Tripura volunteer force, Tripura national front आदि लोगों ने इस घुसपैठियों को बाहर करने का एक मतलब कि हिंसात्मक रवैया अपनाया है। ठीक है, ये 1971 की बात की स्थिति है। संविधान में इसको दर्जा क्या दिया गया? संविधान में Tripura को छठवीं अनुसूची के तहत एक विशेष राज्य का दर्जा दिया गया था। ठीक है, जिससे इसको जिला स्वायत्त क्षेत्र अर्थात जिला स्वायत्त क्षेत्र का एक अधिकार मिल गया था। ठीक है, तो छठी अनुसूची में विशेष राज्य का दर्जा दिया गया था, जिस इस दर्जे के कारण इसको एक जिला स्वायत्त क्षेत्र का दर्जा प्राप्त हो गया था। ठीक है, यह हो गया संविधान में दर्जा हो गया। राज्य का सर्वोच्च बिंदु यहाँ पर जम्बेजी हिल्स है। ठीक है, जम्मू सॉरी जमुई हिल्स है, यहाँ पर जमुई हिल्स है। कौन सा है? जमुई। इस जमुई पहाड़ी का जो नौ हजार तिरानवे मीटर, नौ, सॉरी, नौ सौ तिरानवे मीटर एक ऊंचा बिंदु है जिसको शिव बैटिंग कहा जाता है। क्या कहा जाता है? शिव बैटिंग पॉइंट। ये Tripura का सबसे ऊंचा बिंदु है, शिव बैटिंग। किस पहाड़ी पर है? जमुई हिल्स पर है, जमुई पहाड़ी पर है। ठीक है, ये हो गई आपकी सर्वोच्च बिंदु की बात। यहाँ की जनजाति चकमा जनजाति मुख्य रूप से है। कौन सी जनजाति है? chakmajanjati। chakmajanjati मुख्य रूप से, लेकिन यहाँ पर विभिन्न प्रकार की जनजातियां भी पाई जाती हैं। जैसे यहाँ पर से, जैसे मेघालय में गारो खासी जयंतियाँ पाई जाती थी, यहाँ भी गारो खासी जयंतियाँ पाई जाती है। ठीक है, अब बात करते हैं ब्रू जनजाति तथा भारत सरकार के साथ समझौता कि क्या समझौता हुआ था, ब्रू जनजाति कौन से हैं। ये ब्रू जो जनजाति है Tripura में जो आजकल रह रही है, जिसके साथ 2018 में भारत सरकार, सरकार के साथ एक समझौता हुआ था, ये जो ब्रू, ब्रू जनजाति है ये मिजोरम के आसपास इलाकों में, जिलों में रहती थी, ठीक है। तो ये ब्रू जनजाति और यहाँ के जो मिजोरम के जो मिजो जनजाति है, इनके बीच एक टकराव हुआ, ठीक है। इस टकराव के कारण ये टकराव एक हिंसात्मक रुख अख्तियार कर लिया था। इसकी वजह से जो यहाँ के बहुल्य मिजो बहुल्य लोग हैं, इन्होंने ब्रू जनजाति के ऊपर अत्याचार किया, जिससे यह हिंसात्मक रवैया पाया, हिंसा हुई, जिससे ये डर करके ये जो ब्रू जनजाति है Tripura में माइग्रेट कर गई और यहाँ पर विस्थापन मतलब विस्थापित जीवन जी रहे हैं, ठीक है। इस जनजाति के साथ भारत सरकार का 2018 में एक समझौता हुआ था। इस समझौते के अकॉर्डिंग 35,000 ब्रू जनजाति के लोगों को यहाँ पर बसाया जाएगा। इस ये ब्रू जनजाति रि-, रियांग नाम के जनजाति के नाम से भी प्रसिद्ध है, ठीक है, जानी जाती है। ये एक बंजारा जनजाति है, अधिकतर झूम खेती करती है, ठीक है। ये जनजाति के बारे में हो गया, ब्रू जनजाति के बारे में हो गया, ठीक है। अब इसके जो प्रमुख बिंदु है, प्रमुख बिंदु के बारे में पढ़ेंगे। जो Tripura राज्य है, इसको पहले हिल तिपैरा के नाम से जानते थे। किस नाम से? हिल तिपैरा, हिल तिपैरा के नाम से जानते थे। और कहीं-कहीं कीरत देश के नाम से इसको जानते थे। किस नाम से? कीरत देश के नाम से इसको जानते थे। इसके अलावा जो यहाँ का, यहाँ का जो स्टेट एनिमल है वो लीफ मंकी है। क्या है? स्टेट एनिमल है आपका leaf monkey, Phayre's leaf monkey, जिसकी बहुत डे-, बड़ी मतलब एक, ए, पूंछ पाई जाती है, ठीक है। और स्टेट ट्री आपका यहाँ पर, ए, ए, Tripura का अगरवुड है। क्या है? अगरवुड है, अगरवुड है। और यहाँ की विधानसभा 60 है। और यहाँ के जो सीएम है बिप्लव कुमार देव हैं, ठीक है। आपने बर्मन फैमिली का नाम सुना होगा, S D Dev Barman, R D Burman, Somdev Barman जो एक टेनिस प्लेयर था, ये सभी आपकी रॉयल फैमिली से बिलोंग करती, Tripura की रॉयल फैमिली से बिलोंग करती थी। यह ययत वंश के जो राजा थे, बाद में इनको बर्मन भी, ययत वंश के अलावा इनको बर्मन फैमिली भी कहा जाने लगा, ठीक है। तो ये जो बर्मन है, तो <clears throat> S D Burman, R D Burman, ये सभी जो है बर्मन रॉयल फैमिली से बिलोंग करते थे, ठीक है। और एकमात्र जो ए, यहाँ पर एयरपोर्ट है वो agartala, अ, दे Tripura की राजधानी पर है। उस एयरपोर्ट का नामकरण 2018 में वीर चंद्र बहादुर मणिक के नाम से किया गया, ठीक है। इस राजा के नाम पर यहाँ के और एयरपोर्ट का नामकरण किया गया है। और Tripura के जो क्वीन पाइनएप्पल है, क्या है? क्वीन पाइनएप्पल, इसको जीआई टैग मिला है। क्वीन पाइनएप्पल को Tripura की जीआई टैग मिला है, ठीक है। आज हमने Tripura के बारे में पढ़ा है और जो जो मैंने पढ़ा है वो अपनी कॉपी में नोट करते जाया करिए। या हो सकता है अगले वाले टॉपिक में मैं आपको लिखाना भी स्टार्ट कर दूँ। इससे लिखाने से क्या होता है कि आप लिखते भी जाते हैं और इंटरेक्ट भी एक बन जाता है, ठीक है। तो मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए गुड नाइट।